हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम आपको बताएंगे Rashmi Desai के बारे में। Rashmi Desai एक एक्टर्स है और डांसर है। वह टीवी सिनेमा की सबसे लोकप्रिय अभिनेत्री में से एक है। उन्होंने जरा नच के दिखा नाम का रियलिटी शो जीता था। रश्मि ने बहुत सारी भोजपुरी फिल्में और कुछ हिंदी फिल्में भी की है। दोस्तों, इनका निक नेम दिव्या है। इनकी जन्मतिथि की बात कर ली जाए तो इनका जन्म 13 फरवरी 1986 को नागांव असम में हुआ था। इनका असली नाम शिवानी देसाई है, जो उन्हें उनके माता-पिता ने दिया था। दोस्तों, इनकी फैमिली की बात कर ली जाए तो रश्मि एक गुजराती परिवार से ताल्लुक रखती है। इनके पिता का नाम अजय देसाई है और इनकी माँ का नाम रसीला देसाई है। इनका एक भाई है जिसका नाम है गौरव देसाई। उन्होंने 2012 में नंदित सिंह संधू से शादी की थी और 2016 में उनका तलाक हो गया था। इनकी स्कूली शिक्षा की बात की जाए तो इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा मुंबई के जेबी खोत प्राइमरी स्कूल से पूरी की थी। उन्होंने Narsee Monjee college of commerce and economics से डिप्लोमा किया था। इनकी नेटवर्थ की बात की जाए तो इनकी नेटवर्थ है 1.5 मिलियन। दोस्तों, इनकी फिल्मी करियर की बात की जाए तो इन्होंने 2004 में अपनी पहली बॉलीवुड फिल्म ये लम्हे जुदाई के नाम से की थी। इस फिल्म में उन्होंने शीतल का किरदार निभाया था। और इसी के साथ साथ 2004 में उन्होंने तुलसी, बलमा खड़ा नादान, हम बाल ब्रह्मचारी तू कन्याकुमारी जैसी भोजपुरी फिल्में की थी। 2005 में उन्होंने गजब भील राम, कब हो गया हमार नदिया के तीर और शबनम मौसी जैसी भोजपुरी फिल्में की थी। 2006 में उन्होंने बम्बई की लैला, छपरा का छैला, गब्बर सिंह, केवल आई बहार, कंगना खन के पिया के अंगना, पप्पू के प्यार हो गेल, साथी संगठन और तो प्यार वा जैसी भोजपुरी फिल्में की थी। 2007 में उन्होंने दूल्हा बाबू और सनवा सालसा जैसी फिल्में की थी और 2008 में उन्होंने बंधन टूटे ना, शहर वाली जान मारेली और प्यार जब केहू से होई जाला जैसी फिल्में की थी और 2009 में उन्होंने हम हैं गंवार नाम की फिल्में की थी। दोस्तों, 2010 में उन्होंने सुहागिन बना द साजन हमार, उमरिया केली तोहरे नाम जैसी फिल्में की थी और 2017 में उन्होंने सुपरस्टार नाम की फिल्में की थी। यह एक गुजराती फिल्म थी। चलिए दोस्तों, इनके टीवी करियर की बात की जाए तो इन्होंने साल 2006 में अपना पहला टीवी सीरियल रावण नाम से किया था। उन्होंने इस सीरियल में मंदोदरी का रोल प्ले किया था और 2008 में उन्होंने परी हूँ मैं नाम का सीरियल किया था। इस सीरियल में उन्होंने निक्की श्रीवास्तव और परी रॉय की भूमिका निभाई थी और 2008 में वह फिर कोई है नाम की सीरियल में नजर आई थी। इस सीरियल में उन्होंने प्रिया का किरदार निभाया था। 2009 में वह मीत मिला दे रब्बा नाम की सीरियल में नजर आई थी। उन्होंने इस सीरियल में डॉक्टर मेहर दत्ता की भूमिका निभाई थी और 2009 में वह उतरन नाम की सीरियल में नजर आई थी। इस सीरियल में उन्होंने तपस्या ठाकुर की भूमिका निभाई थी। इस सीरियल के बाद उन्हें काफी पॉपुलैरिटी मिली थी। 2012 में उन्होंने हॉन्टेड नाइट्स नाम का सीरियल किया था। इस सीरियल में उन्होंने शिवानी का रोल प्ले किया था और 2015 में वह इश्क का रंग सफ़ेद नाम के सीरियल में नज़र आई थी। इस सीरियल में उन्होंने तुलसी का रोल प्ले किया था और 2016 में वह हमारी अधूरी कहानी नाम के सीरियल में नज़र आई थी। उन्होंने इस सीरियल में प्रीति का रोल प्ले किया था और 2017 में वह दिल से दिल तक नाम के सीरियल में नज़र आई थी। उन्होंने इस सीरियल में शोरवरी पार्थ भानुशाली का किरदार निभाया था। उन्होंने बिग बॉस थर्टीन, रसोई की जंग मम्मी के संग मज़ाक में, box cricket league two, Nach Baliye seven, Khatron Ke Khiladi six, Jhalak Dikhla Jaa five, Zara Nach Ke Dikhla Jaa, comedy circus three का तड़का जैसे कई रियलिटी शो में भाग लिया था। इन्होंने कुछ म्यूज़िक एल्बम में भी काम किया है। साल 2015 में वह तेरी हँसी नाम के संगीत वीडियो में दिखाई दी थी। इस गाने को जुबीन नौटियाल ने गाया था और 2016 में वह सजना वे नाम के म्यूज़िक वीडियो में नज़र आई थी। इस गाने को मोनाली ठाकुर और दिलीप सोनी ने गाया था और 2020 में वह अब क्या जान लेगी मेरी नाम के म्यूज़िक वीडियो में नज़र आई थी। इस गाने को पलाश मुच्छाल और अमित मिश्रा ने गाया था। 2021 में वह किन्ना सोना नाम के म्यूज़िक वीडियो में नज़र आई थी। इस गाने को राहुल वैद्य ने गाया था और 2021 में वह सुभान अल्लाह नाम के म्यूज़िक वीडियो में नज़र आई थी। गाने को अलत पांच फरीद ने गाया था। अब इनके अवार्ड के बारे में बात करते हैं। रश्मि ने दो भारतीय टेलीविज़न अकादमी पुरस्कार जीते हैं और 2010 में उन्होंने उतरन नामक धारावाहिक के लिए एक नकारात्मक भूमिका महिला में सबसे लोकप्रिय अभिनेता के लिए एक भारतीय टेलीविज़न पुरस्कार जीता था और 2010 में उन्होंने उतरन नामक धारावाहिक के लिए नकारात्मक भूमिका महिला में बेस्ट एक्टर्स का गोल्ड अवार्ड जीता था। 2011 में उन्होंने एक ड्रामा सीरीज़ में बेस्ट एक्टर्स के लिए स्टार गिल्ड अवार्ड जीता था और 2011 में उन्होंने एक अप्सरा पुरस्कार जीता था। 2011 में उन्होंने उतरन नामक धारावाहिक के लिए बेस्ट एक्टर्स गोल्ड अवार्ड जीता था। 2017 में उन्होंने सर्वश्रेष्ठ जोड़ी के लिए गोल्डन पेटल अवार्ड जीता था। पसंदीदा अभिनेता है ऋतिक रोशन।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो और आप ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you.